नमस्कार दोस्तों, welcome to swingtrade. आज की वीडियो में हम बात करेंगे एक स्टॉक के बारे में जो कि manappuram finance के बारे में। ये स्टॉक में क्या अपॉर्चुनिटी है, अगर किसी के पोर्टफोलियो में है तो उनको आगे के लिए क्या करके चलना चाहिए, इस वीडियो में हम बात करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स आप सबको जरूर रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, अगर आप इस चैनल पर नया है चैनल को तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करके रख लीजिए ताकि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिल सकता है। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। फ्रेंड्स यहाँ पे कल के दिन में यहाँ पे एक वीडियो पोस्ट किया हुआ है एसबीआई कार्ड के बारे में, तो इसका वीडियो अगर आपने नहीं देखा है जाके देख सकते हो। और एक स्टॉक यहाँ पे एनालाइज किया हुआ है जो कि दो साल में ग्यारह सौ परसेंटेज का रिटर्न दे चुका है, तो ये स्टॉक में एंट्री लेना चाहिए कि नहीं है। अगर आपके पोर्टफोलियो में अगर कोई भी स्टॉक है तो उसका एनालाइज अगर देखना चाहते हैं यहाँ पे आके जरूर देख सकते हैं, उस हिसाब से आप उस स्टॉक में बने रह सकते हैं या तो फिर निकल जाना चाहिए, वहां पे जरूर आपको एक इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। फ्रेंड्स फ्रेंड्स अगर कंपनी के बारे में बात करेंगे, यहाँ पे दस हजार करोड़ का मार्केट कैप की कंपनी है, तो उसी के साथ में अगर स्टॉक का पी के बारे में बात करेंगे 6.76 का पी है, आरओसी 15% है। उसी के साथ में यहाँ पे तो डेट टू इक्विटी रेशियो यहाँ पे तो चेक नहीं करेंगे क्योंकि ये फाइनेंस कंपनी है, तो यहाँ पे डिपॉजिट्स भी लेते हैं। तो यहाँ पे अगर हम बात करेंगे स्टॉक का ऑल टाइम हाई है, तो यहाँ पे 224 स्टॉक का ऑल टाइम हाई है। स्टॉक अभी ट्रेडिंग हो रहा है 123 पे। और ये स्टॉक में अगर हम देखेंगे ये कंपनी में डिविडेंड यील्ड बहुत अच्छा है, तो डिविडेंड यील्ड अभी 1.84 का डिविडेंड यील्ड भी है। तो यहाँ पे प्रमोटर होल्डिंग 35% है। तो इस हिसाब से अगर कंपनी के बारे में बात करेंगे, कंपनी का बुक वैल्यू 94 है और स्टॉक का भी ट्रेडिंग हो रहा है 123 है, कि अच्छा सा वैल्यूएशन पे स्टॉक ट्रेडिंग हो रहा है। तो अभी कौन सा लेवल पे हमें लेना चाहिए उसके बारे में भी हम लास्ट में बात करेंगे। पहले कंपनी का बिजनेस समझ लेते हैं, कंपनी बिजनेस करती क्या है, ठीक है, और ये अपना सेक्टर में मार्केट लीडर है कि नहीं है उसके बारे में भी बात करेंगे। फ्रेंड्स अगर कंपनी के बारे में बात करेंगे, कंपनी जो यहाँ पे कंपनी बिजनेस क्या करता है, यहाँ पे यहाँ पे ऑनलाइन गोल्ड लोन भी प्रोवाइडिंग करता है, उसके साथ में गोल्ड लोन, उसके साथ में एसएमई फाइनेंस भी प्रोवाइड करता है, उसके साथ में यहाँ पे मनी एक्सचेंज भी होता है जो कि फॉरेक्स एंड मनी ट्रांसफर भी होता है, उसी के साथ में व्हीकल लोन भी कंपनी प्रोवाइड करता है, उसके साथ में डोर स्टेप गोल्ड लोन भी है, उसके साथ में पर्सनल लोन पे भी कंपनी प्रोवाइडिंग करता है, उसी के साथ में माइक्रो होम फाइनेंस भी company company total finance segment में, उसी के साथ में अदर लोन्स भी है, पर्सनल लोन्स भी है, उसी के साथ में यहाँ पे अदर सर्विस है और टू व्हीलर फाइनेंस भी कंपनी कराती है, ठीक है ना। तो कंपनी के अगर देखेंगे टोटल फाइनेंस कंपनी के हिसाब से सारे फील्ड में है। अगर कंपनी का अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे मेन सेगमेंट अगर देखेंगे पियर्स कंपनी में, तो इससे जो बड़ा कंपनी है सेम सेम सेगमेंट में यहाँ पे मुथूट फाइनेंस है। तो मुथूट फाइनेंस कंपनी का अगर मार्केट कैप के बारे में बात करेंगे, यहाँ पे पचपन हजार करोड़ का मार्केट कैप मुथूट फाइनेंस का है। लेकिन अगर हम manappuram के बारे में बात करेंगे, यहाँ पे दस हजार करोड़ का मार्केट कैप है, ठीक है। तो इस हिसाब से अगर हम बात करेंगे यहाँ पे आरओसी के बारे में, मुथूट फाइनेंस का भी वही फिफ्टीन परसेंटेज का आरओसी है, यहाँ पे भी इसका फिफ्टीन परसेंटेज का आरओसी है। तो इस हिसाब से यहाँ पे जाके एक बार उसका फाइनेंशियल रिजल्ट जब देखते हैं तो यहाँ पे क्वार्टरली रिजल्ट में दिसंबर 2021 को अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे चौदह करोड़ का यहाँ पे रेवेन्यू देखने को मिला है, जो कि लास्ट दिसंबर में यहाँ पे सोलह करोड़ का है, यहाँ पे रेवेन्यू देखने को मिला था। रेवेन्यू में एक डिक्लाइन, एक स्लाइटली डिक्लाइन देखने को मिला है। तो इस हिसाब से अगर हम बात करेंगे यहाँ पे नेट प्रॉफिट के बारे में, लास्ट दिसंबर में यहाँ पे 482 करोड़ का नेट प्रॉफिट देखने को मिला था। अभी अगर हम बात करेंगे यहाँ पे 261 करोड़ का नेट प्रॉफिट देखने को मिला है। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे एक बड़ा सा डिक्लाइन नजर आ रहा है, ठीक है। तो इस हिसाब से लास्ट चार क्वार्टर के बारे में अगर बात करेंगे, लास्ट चार क्वार्टर में 1536 करोड़ का यहाँ पे नेट प्रॉफिट देखने को मिला है। और लास्ट चार क्वार्टर में अगर हम रेवेन्यू के बारे में बात करेंगे, 6200 करोड़ का रेवेन्यू देखने को मिला है। रेवेन्यू तो बहुत बढ़िया सा इंप्रूवमेंट इस कंपनी में जरूर नजर आ रहा है। यहाँ पे देखिए मार्च 2014 को यहाँ पे 2100 करोड़ का रिजर्व था, उसके बाद में 1900, 2300, उसके बाद में 3400, उसके बाद में 3400, 4100, 5500, यहाँ पे तिरसठ सौ, उसके बाद में बासठ सौ। तो मतलब यहाँ पे रिजल्ट में रेवेन्यू जबरदस्त ग्रोइंग हो रहा है कंपनी का। उसी हिसाब से प्रॉफिट भी, नेट प्रॉफिट के बारे में अगर बात करेंगे, नेट प्रॉफिट भी एक जबरदस्त यहाँ पे ग्रोइंग होते जा रहा है। तो इस हिसाब से अगर हम बैलेंस शीट में जाके देखते हैं, कंपनी का बैलेंस शीट भी बहुत स्ट्रांग है, रिजर्व तो बहुत बढ़िया से ग्रोइंग हो रहा है। यहाँ पे रिजर्व देखिए, तो यहाँ पे रिजर्व जो है, यहाँ पे 11 करोड़ का रिजर्व था, 14 करोड़ है, तो धीरे धीरे यहाँ पे रिजर्व आके सात हजार सात सौ निन्यानवे करोड़ का रिजर्व हो चुका है। तो यहाँ पे रेवेन्यू भी सबसे हाईएस्ट पोस्ट कर रहा है, उसी के साथ में नेट प्रॉफिट भी बढ़िया पोस्ट कर रहा है। तो उसी के साथ में बैलेंस शीट में आके रिजर्व देखते हैं, रिजर्व भी बहुत बढ़िया से पोस्ट कर रहे हैं, रिजर्व में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, हर एक ईयर में रिजर्व बढ़ते जा रहा है। अभी हाईएस्ट रिजर्व में कंपनी खड़ी है जो कि सात हजार सात सौ निन्यानवे करोड़ का है। तो कंपनी में स्टॉक गिर क्यों रहा है, गिर क्यों रहा है उसके बारे में भी बात करेंगे। तो यहाँ पे अगर हम बात करेंगे यहाँ पे प्रमोटर की होल्डिंग का, तो प्रमोटर होल्डिंग में 35% प्रमोटर के पास में होल्डिंग है जो कि कांस्टेंट है। उसी के साथ में अगर हम देखेंगे यहाँ पे एफआई के पास में 44% का स्टेक था, लेकिन धीरे धीरे एफआई स्टॉक में सेलिंग करके निकल चुके हैं। निकल चुके हैं मतलब ऐसा नहीं है, थोड़ा सा स्टेक कम कर रहे हैं। यहाँ पे 44% एफआई के पास में था जो कि फॉरेन इंस्टीट्यूशनल पोर्टफोलियो इन्वेस्टर है, तो यहाँ पे उनके पास में अभी 34% का स्टेक, ऑलमोस्ट 10% का स्टेक यहाँ पे एफआई ने सेल कर चुके हैं। उसी के साथ में एक पॉजिटिव क्या है, यहाँ पे अपना डीआईआई ने माल खरीद रखा है, ठीक है। डीआईआई बोले तो यहाँ पे Mutual fund है, ठीक है ना, तो डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर है, तो यहाँ पे डीआईआई उनको बोला जाता है जो कि Mutual fund हुआ, तो यहाँ पे एलआईसी हुआ, ये सब डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर है। तो यहाँ पे 14% उनके पास में स्टेक है जो कि वो लगातार खरीदारी कर रहे हैं। तो यहाँ पे अगर हम पब्लिक के बारे में बात करेंगे, 15.8% पब्लिक के पास में हिस्सेदारी है।
तो इस हिसाब से प्रमोटर होल्डिंग भी बहुत स्ट्रांग है, लेकिन प्रमोटर के यहाँ पे पब्लिक के पास में भी फिफ्टीन परसेंटेज का स्टेक है। तो इस हिसाब से अगर हम बात करेंगे कंपनी का चार्ट के बारे में, फ्रेंड्स यहाँ पे चार्ट स्टडी बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि चार्ट स्टडी में मैंने जो यहाँ पे कुछ स्टॉक के बारे में मैंने पहले भी डिस्कशन किया हूँ, अगर आपको जरूर याद होगा। यहाँ पे ये इसका चार्ट एनालाइज करने से पहले एक चीज़ आपको जरूर बताना चाहूँगा। मैंने कुछ दिन पहले एक स्टॉक के बारे में भी एक बार डिस्कशन किया था, अपना ग्रुप को वहाँ पे मेंबर को भी बताया था, यूट्यूब में भी तो वीडियो छोड़ता हूँ, लेकिन वहाँ पे क्या है, वहाँ पे प्रॉपरली एक टारगेट के साथ में मैं हमेशा बोलता हूँ, जहाँ पे हमारा ग्रुप में डिस्कशन हम करते हैं तो वहाँ पे मैं कुछ आपको डेमो के लिए एक चीज़ बता दूँ। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे इससे हम क्या करते हैं, मैं हमेशा वहाँ पे एक चार्ट एक एनालाइज करके एवरी वीकेंड पे डालता हूँ। देखिए यहाँ पे जैसे एक चार्ट मैंने यहाँ पे आपके सामने निकाला हुआ है, देखिए यहाँ पे इस चार्ट पे मैंने आपको देखिए अगर थोड़ा सा आप जूम करके देखेंगे, यहाँ पे देखिए नीचे राइट साइड को क्या डेट लिखा हुआ है, twenty seventh March. Twenty seventh March को मैंने ये चार्ट एनालाइज करके पोस्ट किया था जंक्शन कंट्रोल का। उस टाइम पे स्टॉक का प्राइस क्या चल रहा था, देखिए आपके सामने है, आपके सामने लाइव प्रूफ है, जो कि 1813 के प्राइस पे स्टॉक ट्रेडिंग हो रहा था। उस टाइम पे मैंने बोला था कि ये स्टॉक को लेके चल सकते हैं, वही टारगेट भी दिया हूँ, उसमें कौन सा टारगेट पे आपको जीटीटी ऑर्डर लगाना है, प्रॉफिट बुकिंग करना है, अपना ग्रुप मेंबर के लिए मैंने बताया था। अपना जो व्हाट्सअप में एक छोटा सा प्रीमियम के साथ में जो जुड़ते हैं भाई लोग, तो उनके लिए स्टॉक का मैंने रिकमेंडेशन वहाँ पे बताया था। ठीक है, मैंने कहा कि एनालाइज करके आप ले सकते हैं। यहाँ पे 1813 को था, तो वहाँ पे उसी हिसाब से मैं आपको प्रूफ के साथ में बताता हूँ अभी स्टॉक का प्राइस क्या चल रहा है। यहाँ पे 1813 पे मैंने यहाँ पे ट्वेंटी सेवेंथ मार्च को बताया था। आप जाके अभी, अभी जाके लाइव प्रूफ देख सकते हैं, इसी रेंज पे स्टॉक था कि नहीं, आप जाके जरूर देख सकते हैं। यहाँ पे नीचे भी डेट लिखा हुआ है, डेट में आप चेंज आप देख सकते हैं, यहाँ पे कोई चेंज भी नहीं किया है। ठीक है, तो उसी हिसाब से अभी हम बात करेंगे स्टॉक का प्राइस अभी क्या है। देखिए यहाँ पे ट्वेंटी सेवेंथ को मैंने आपको बताया था, ठीक है, ट्वेंटी सेवेंथ को अगर आप देखेंगे यहाँ पे कौन सा लेवल पे स्टॉक था, यहाँ पे हम बात करेंगे, एक मिनट, देखिए यहीं पे ट्वेंटी सेवेंथ को मीन्स यहाँ पे स्टॉक प्राइस था eighteen hundred, sorry twenty seventh, sorry ये नहीं, इस लेवल पे था, ठीक है, 1800 का लेवल पे। तो इस हिसाब से मैंने वहां पे बताया था। देखिए उसके बाद में 3-4 दिन उसी लेवल पे रहा, लेकिन स्टॉक ओवरऑली कितना एक बड़ा सा जंप दे चुका है वो भी एक बार जरूर देखिए। आपके साथ में लाइव प्रूफ के साथ में मैं बता रहा हूँ। अभी 26% का गेन मिल चुका है फ्रेंड्स। कितना दिन लगा, 11 दिन। कभी-कभी ऐसा जरूर होता है stock market में, जो कि हमारा किस्मत में होता है, और अगर हम सही टाइम पे अगर एंट्री ले लेते हैं ना उस स्टॉक में, हम प्रेडिक्ट नहीं कर सकते किस दिन भाग सकता है, हो सकता है यहाँ पे दस दिन और लग सकता है, हो सकता है और पंद्रह दिन लग सकता है, लेकिन ओवरऑल ये स्टॉक अपना टारगेट जरूर अचीव करेगा। देखिए जब से हमने बाइंग किया है तो यहाँ पे लगातार लगातार छह दिन से यहाँ पे लगातार यहाँ पे एक बढ़िया सा वॉल्यूम के साथ में यहाँ पे आ रहा है। अपना टारगेट प्राइस मैंने बताया हुआ ना अपना ग्रुप में, तो वहां पे अपना टारगेट प्राइस पे जरूर प्रॉफिट बुकिंग कर लेंगे अपना ग्रुप, ठीक है। अगर आप मेरे साथ में जुड़ना चाहते हैं बिल्कुल जुड़ सकते हैं, लेकिन अगर आप यहाँ पे stock market में अगर यहाँ पे आप यूट्यूब से सीखना चाहते हैं तो जरूर सीख सकते हैं, लेकिन यूट्यूब में क्या है, यूट्यूब में आपको टाइम देना पड़ेगा, तो यहाँ पे जरूर आपको एक लेवल के साथ में देख के सीख के करना पड़ेगा। लेकिन वहाँ पे क्या है, ग्रुप के साथ में अगर आप आएंगे तो वहाँ पे आप मेरे साथ में डायरेक्टली बात भी कर सकते हैं। वहाँ पे मैं स्टॉक का टारगेट प्राइस भी बता दूंगा और किस लेवल पे लेना है तो भी बता देंगे। तो उस हिसाब से आप क्या है, आपको इतना ज़्यादा कॉन्सेंट्रेट करने की जरूरत नहीं है। आप किसी भी अगर जॉब कर रहे हैं, जॉब के साथ में आप इजीली कर सकते हैं, ठीक है ना। जॉब जीटीटी ऑर्डर लगा के रख देंगे, आपका टारगेट प्राइस आ जाएगा, प्रॉफिट बुकिंग करके निकल जाएंगे, ठीक है। अभी चलिए अपना मुद्दे पे आ जाते हैं, जो कि स्टॉक का एनालाइज पे आ जाते हैं, ठीक है। अगर आप मेरे साथ में जुड़ना चाहते हैं, यहाँ पे व्हाट्सएप का नंबर दिया हुआ है, इस नंबर पे आप मेरे साथ में जरूर जुड़ सकते हैं। काफी सारा चीज आपको सीखने को मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे आ जाते हैं हम मन्नापुरम का चार्ट पैटर्न में। फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे ये जो स्टॉक है ना, एक वोलेटाइल स्टॉक जरूर है, क्योंकि मैं हमेशा आपको बताता हूँ ये जो स्टॉक है ये आप अगर रिस्क नहीं ले सकते हैं ये स्टॉक में आप एंट्री मत लीजिए, क्योंकि ये एक हाई रिस्क स्टॉक है। इसका देखिए मैं आपको चार्ट पैटर्न बताना चाहूंगा। अगर आप देखेंगे इस स्टॉक में भारी गिरावट भी पहले देखने को मिला है, लेकिन स्टॉक ने अपना रिवाइव भी जरूर किया है, ठीक है। यहाँ पे देखिए 2011 को ये स्टॉक में जब करेक्शन देखने को मिला था ना, 90% का करेक्शन देखने को मिला था। अगर एक Lakh रुपए किसी ने यहाँ पे इन्वेस्टमेंट किया होता तो उसका ओनली दस हजार रुपये बच गया होता यहाँ पे, ठीक है। तो लेकिन उस टाइम पे अगर आपने सेल कर दिया होता उसने, तो फिर वहां पे स्टॉक में बहुत बड़ा घाटा होता। देखिए वो दस रुपए का स्टॉक यहाँ पे यहाँ पे two hundred rupees, two hundred twenty की रुपीज तक जा चुका था, मतलब यहाँ पे कितना बड़ा सा एक ग्रोथ आ चुका था, एक ट्वेंटी टू टाइम्स ग्रोथ दिया था स्टॉक ने, ठीक है। जबकि उसके बाद में देखिए, उसके बाद में अगर देखेंगे तो यहाँ पे कितना टाइम्स रिटर्न दिया है, आपके सामने प्रूफ है। यहाँ से लेकर स्टॉक का ऑल टाइम हाई तक अगर बात करेंगे, यहाँ पे 2200 परसेंटेज का रिटर्न मिला था, लेकिन उससे बाद में गिरा गिरा नहीं है क्या स्टॉक ने बहुत बार ऐसा गिरा है। देखिए आप अगर बात करेंगे यहाँ पे देखिए, इससे पहले यहाँ पे भी एक करेक्शन देखने को मिला है, कितना परसेंटेज का, एक 45 परसेंटेज का, ठीक है, जो कि 45 परसेंटेज में बहुत ज्यादा करेक्शन होता है, क्योंकि स्मॉल कैप स्टॉक में ऐसा होता है, लेकिन लार्ज कैप में हम नहीं होता है, तो इसलिए मैं बोलता हूँ ये एक रिस्की स्टॉक है। यहाँ पे देखिए ये स्टॉक में 48 परसेंटेज का करेक्शन हुआ है। और आप कोविड में देखिए, कोविड में क्या ये मतलब क्या कितना बड़ा सा फॉल देखने को मिला है। कोविड में देखिए, कोविड में 61 62 परसेंटेज का गिरावट देखने को मिला है, ठीक है। अभी देखिए अभी ये स्टॉक में कितना परसेंटेज का फॉल देखने को मिला है वो भी जरूर देखेंगे।
देखिए अभी जो करंट लेवल है स्टॉक में 46 परसेंटेज पे करेक्शन पे अभी भी खड़ा है। अगर आपको ये स्टॉक में आपको अगर सही लगता है, अगर एनालिसिस के हिसाब से, मेरे हिसाब से कंपनी फंडामेंटली बहुत स्ट्रांग है, लेकिन स्मॉल कैप स्टॉक है, तो यहाँ पे एक तेजी आ सकता है, जरूर आ सकता है, क्योंकि वैल्यूएशन एक अट्रैक्टिव वैल्यूएशन पे स्टॉक मिल रहा है, ठीक है। कंपनी का अगर हम देखेंगे यहाँ पे बुक वैल्यू 94 का है, यहाँ पे 123 बुक वैल्यू पे स्टॉक ट्रेडिंग हो रहा है, ठीक है। तो इस हिसाब से आप जाके इसका पियर्स कंपनी का भी कंपैरिजन जरूर कर सकते हैं, तो आपको बहुत कुछ यहाँ पे सीखने को मिलेगा। तो यहाँ पे मेरे हिसाब से एक खरीदारी का मौका है, अगर आप थोड़ा सा रिस्क ले सकते हैं ये स्टॉक में आप एंट्री ले सकते हैं। अगर इस हिसाब से हम बात करेंगे स्टॉक का, यहाँ पे अगर आप एंट्री लेते हैं, इसका जो टारगेट है आप ऑल टाइम हाई टारगेट के लिए एक्सपेक्ट कर सकते हैं, जो कि इस लेवल तक का, तो वहाँ तक का आपका कितना परसेंटेज का यहाँ पे गेन आता है वो भी जरूर हम देखेंगे। यहाँ से लेके अगर इस स्टॉक में 224 टारगेट के लिए हम लेके चलते हैं, यहाँ पे 84 परसेंटेज का गेन मिल सकता है फ्रेंड्स। अगर इसके लिए हमें एक साल या दो साल भी लग जाए मेरे हिसाब से कोई बुरा नहीं है, क्योंकि 84 परसेंट का गेन आपको अगर दो साल में मिल जाता है तो बहुत अच्छा पैसा बनता है। अगर 30 परसेंटेज का गेन, मेरा जो एक्सपेक्टेशन होता है फ्रेंड, मैं सबको बताता हूँ हर एक वीडियो में, मेरा जो एक्सपेक्टेशन है 30 परसेंट गेन अगर हम मीट कर लेते हैं ना, तो हमारा पोर्टफोलियो 14 टाइम्स हो जाएगा 10 ईयर्स में। ये सिंपल सी बात है। आप बोलेंगे कैसे हो जाएगा, आप एग्जाम्पल के साथ में बताओ, प्रैक्टिकल बताओ, तो आपको प्रैक्टिकल में आपको बताता हूँ, ठीक है। थर्टी परसेंट का मैं एक्सपेक्टेशन रखता हूँ आज ए swingtrade, ठीक है। मैं हमेशा थर्टी परसेंट का एक्सपेक्टेशन के साथ में चलता हूँ, आपके साथ में लाइव प्रूफ में आपको बताता हूँ। यहाँ पे देखिए एक लाख का हमने इन्वेस्टमेंट किया, यहाँ पे थर्टी परसेंट का सी हमने गेन किया और दस साल में हमारा कितना टाइम्स हुआ, thirteen point seven eight, it means fourteen lakh हुआ, ठीक है। थर्टी परसेंट सी में हमारा एक लाख दस साल में चौदह लाख रुपए बना। अगर हम बीस साल का टाइम पीरियड ले लेंगे, देखिए 1.9 करोड़ बन रहा है, ठीक है, one point ninety lakh, one crore ninety lakh रुपए बन रहा है। तो ये प्रैक्टिकली है, लेकिन हम अगर अपना स्ट्रैटेजी के हिसाब से, अपना पेशेंस के हिसाब से, अपना पोर्टफोलियो डाइवर्सिफिकेशन करके चलते हैं, ये जो है ना, ये पॉसिबिलिटी ये हकीकत में बदलता है। लेकिन मार्केट जब जाता है नीचे, उस टाइम पे पेशेंस के साथ में हमें अच्छा सा स्टॉक को होल्ड करना जरूरी है। अगर हम कोई फंडामेंटली वीक स्टॉक लिए होंगे तो उस टाइम पे हमें बहुत डर लगेगा, ठीक है। तो इसीलिए अच्छा सा स्टॉक को अच्छा सा टाइम पे बाई कीजिए। और आप बोलेंगे कि अच्छा सा स्टॉक को कैसे बाई करना है, कौन से टाइम पे बाई करना है, कैसे पता चलेगा, तो उसके बारे में और एक भी मैं बात करना चाहूंगा इसका फंडामेंटल के बारे में। अगर manappuram के बारे में बात करेंगे, यहाँ पे एनालिस्ट का भी एक अच्छा व्यू है, एनालिस्ट का एक अच्छा सा व्यू भी हम देखेंगे। यहाँ पे देखिए manappuram finance में अगर आप जाएंगे तो यहाँ पे एनालिस्ट का देखिए 86% एनालिस्ट बता रहे हैं कि स्टॉक को बाई करने का एक अच्छा सा मौका है इस टाइम पे। तो इंट्रिंसिक वैल्यू से नीचे भी स्टॉक ट्रेडिंग हो रहा है, डिविडेंड यील्ड बहुत अच्छा है, एंट्री पॉइंट भी बहुत अच्छा है, ठीक है। तो ये सारी चीजें आप सीख के भी ले सकते हैं, आप खुद भी एनालाइज कर सकते हैं इस हिसाब से जैसे मैं कर रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे और एक चीज मैं आपको बताना चाहूंगा, अगर आपके पास में टाइम है तो आप बिल्कुल मेरे साथ में जुड़ने की भी जरूरत नहीं, आप इजीली यहाँ पे सीख सकते हैं। देखिए मैं कैसे सीखना है मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। यहाँ पे अगर आपके पास में इतना टाइम है, आप खुद स्टडी कर सकते हैं। यहाँ पे आप आ सकते हैं, यहाँ पे आने के बाद में प्लेलिस्ट में आइए। प्लेलिस्ट में आने के बाद में यहाँ पे दोनों ये जो टेक्निकल चार्ट पैटर्न और एक बेसिक बिगिनर stock market है, उसके साथ में पोर्टफोलियो रिव्यू, उसके साथ में यहाँ पे swingtrade स्टॉक है, सबको देख लीजिए टाइम निकाल के, ठीक है। तो आपको जो भी swingtrade stocks में मैं बताया हुआ है, एक बार टारगेट अचीव नहीं हुआ है, अभी भी उसके लेवल से नीचे चल रहा है, वो स्टॉक को आप कंसिडर करके चल सकते हैं। और यहाँ पे Multibagger स्टॉक कौन सा कौन सा है उसको एक लिस्ट बना के रखिए, हर एक स्टॉक वीडियो देखिए, आपको काफी सारा चीज सीखने को मिलेगा। आपको बिल्कुल वहां पे आप खुद भी एनालाइज करके खुद अच्छा सा ट्रेड ले सकते हैं, stock market में प्रॉफिटेबल हो सकते हैं। कोई यहाँ पे रॉकेट साइंस नहीं है। 30% का सीएजीआर के लिए हमें कोई इतना बड़ा ये करने की जरूरत नहीं है, इजीली हम गेन कर सकते हैं। लेकिन मार्केट के साथ में बने रहना चाहिए और पोर्टफोलियो डाइवर्सिफिकेशन करना चाहिए और पोर्टफोलियो के सही टाइम पे एंट्री लेना चाहिए। काफी कुछ चीज अगर सीख के करते हैं stock market में बहुत अच्छा पैसे बनता है फ्रेंड्स, ठीक है। अगर आप मेरे साथ में जुड़ना चाहते हैं, यहाँ पे व्हाट्सएप का नंबर है, आप मेरे साथ में जरूर पर्सनली जुड़ सकते हैं। उसके साथ में अगर आप ये चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो इमीडिएटली चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को और आपका फ्रेंड के और फैमिली मेंबर के साथ में जरूर शेयर कीजिए, तो ताकि उनको भी एक stock market में अच्छा सा ज्ञान मिलेगा, तो अच्छा सा ट्रेड लेके अच्छा सा प्रॉफिट कर सकते हैं stock market से। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नया एक वीडियो के साथ में।